आज जो मेरी क्लासिस के साथ से मैंने जो उन लोग को समझाया था उसके रिगार्डिंग ही चप्टर स्टार्ट करियो मेरा ऐसा मानना है कि मैं आप लोगों को शॉर्ट ट्रिक्स एक लर्न करने के लिए बता सकती हूं तिक इसी के रिगार्डिंग मैंने ये वीडियो बनाई यूटिवर नहीं हूं है एक नॉर्मल सी हूं बहुत ही ज्यादा नॉर्मल यह कह सकते हैं बट मेरा रहता है कि मैं अपने स्टूडेंट्स को हमेशा अल्वेस हेल्प करूं उसी रिगार्डिंग मैंने ये वीडियो अपलोड करने की सोची अगर थोड़ा सा भी अच्छा लगे तो प्लीज लाइक जरूर करना और अपने से जोड़े लोगों को जरूर शेर करना देखो पढ़ाना और पढ़ना दोनी अलग लग चीदे पढ़ा मैं ऐसा आपको बताना चाहती हूं मैं अपनी जो नॉलेज है मैं शॉर्ट ट्रिक में बताना चाहती कि आपको जल् नॉलेज होता है तो 3.1 नहीं बताती मैं वह पॉइंट बता रही है जो खास आपको याद रहे हैं और एक्जाम्स में आपके आते हैं तो उनके शॉर्ट ट्रिक्स है मेरे लिए ये मेरे लिए मैंने कुछ से समझाने के लिए जिससे कि आपको शॉर्ट याज है कि चप्ट है जिसको अपनको पॉइंट को लोकेट करना हो किसी चीज को लोकेट करना हो जैसे मुझे को इसी की पोजिशन बताने हो तो उस पोजिशन को बताने के लिए हमें कॉडिनेट जोमेटरी पढ़ना पड़ता है यह हमारे सब्जेक्ट भी सिरी ही है कि हमें किसी पॉइंट को मतलब पॉइंट को प्लोट करना तो उसका अपन कैसे करेंगे उसको समझाने के लिए चैप्टर आपको दिया कहा है क्लास लाइन की बात कर रही हूं मैं study with load without load without load आपको I hope अच्छा लगेगा पढ़के थोड़ा ट्राय करते हैं फॉआ जो हम प्रते हैं एक डो लाइन होती है जो एक दूसरे के पार पर्कैंडीकुलर होती हैं इसे हम ओरिज्ञोंटल जो एक्स वाली होरिज्ञोंटल कहते हैं this means horizontal line जो X होता है वो horizontal होता है X जो line होती है यह पूरी वाली जो line होती है हमारी जो यह हमारी horizontal होती है जो state ले आईना है इस second line पर इसे बोलते है vertical क्या बोलते हैं इसको vertical line ओके यह Y होता है हमारा उपर positive नीचे negative होता है और यहाँ Max minus को होता है यहाँ plus का होता है राइट साइड जो होता है X plus के होते हैं यहाँ पर जतने भी points आएंगे जतने भी numbers आएंगे positive आएंगे positive integers आएंगे यहाँ negative integer आएंगे left side यह आप लिख सकते है जो X axis होता है उसे horizontal की horizontal में होता है वो जो य होता है वो अर्टिकल होता है ठीक है और इसमें भी दो तरीके पॉइंट्स होते है positive और negative integers ठीक है ओके इसमें भी वही होता है plus positive और एक negative जो positive होता है राइट साइड होता है और यह left side होता है ठीक है यह आप होता है और यह down होता है यह short prick है एक याद करने के लिए ठीक है ओके फिर next यह first मैंने बताया second होगे अपना इसको four parts में अपने divide करते हैं इसे quadrant बोलते है four parts में जो divide करते हैं से बोलते है quadrant quadrant क्या बोलते है quadrant ओके इसे बोलते है first quadrant second quadrant third quadrant और यह fourth quadrant ओके यह quadrant है यह था है first second third fourth इस quadrant के अंदर भी 4 pieces होते है चार points होते है एक प्लस प्लस होता है पहला वाला प्लस दूसरे वाला मतलब x वाला भी प्लस y वाला भी प्लस 2nd होता है minus plus मतलब x का minus और y का plus 3rd होता है minus minus 4 होता है plus minus यह हमारे points होते हैं इसके इंदर इन 4 हो के इंदर first में होता है plus plus second में होता है minus plus third में होता है minus minus फूर्थ में होता है plus minus ठीक है इतना आप लोगों समझ आया होगा मैंने first बोला था horizontal vertical horizontal x vertical y इसमें integer plus minus होता है right side plus left side minus ये horizontal के लिए vertical अप में जो होता है वो positive होता है अप में जो होता है वो positive और negative होता है डाउन में ठीक है इस पे चार parts होते हैं चार quadrants होते हैं जो plus plus minus plus minus minus plus minus है ठीक है fourth point देखते हैं हम क्या बोलता है origin जो होता है origin को हम zero zero से denote करते हैं जब origin की बात आएगी तो x भी zero होता है और y भी zero होता है ठीक है fifth point देखिए हम x को जो बोलते है y की distance पर x के लिए जो y की distance मतलब y की जब distance से पूछेंगे तो x को हम बोलते हैं abis का क्या बोलते हैं abis का ठीक है और y को बोलते हैं ordinate ओडिने ठीक है या x के coordinate x के coordinate या y के coordinate ओके what is meaning of coordinate coordinate मतलब step से जो point होते हैं यह coordinates कहलाते this is means the coordinates okay इतना मैंने आपको समझाया s को अब इसका x coordinate अब इसका coordinate दोने में से कोछी बोल सकता है ordinate और coordinate y के coordinates और ordinate इतना है अब यह हमारा इतना chapter का explanation था मैंने बताई दिया यह वर्टिकल एक दूसरी मतलब वर्टिकल और horizontal वने दो points है इनको प्लोट करने के लिए का आप example दिखते हैं कि कैसे करते हैं चीक है जैसे कि मुझसे किसी ने बोला कि आपको 2 और 4 को प्लोट करना किसी point पर तो मैंने एक line प्रो करी पहला एक्स होता है जैसा कि मैंने आपको बताया था always always पहला एक्स होगा always चाहे 9 जो पढ़ लो चाहे 10 जो पढ़ लो 11 जो 12 जो एक्स हमेशा always first होता है क्योंकि अब अलफबेट्स भी हम देखने तो पहले एक साता है फिर बायाता है इस वह यह से इसको मन मान सकते है पहले एक साता है फिर बायाता है तो अब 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 प्लोट करने 2 और 4 सपोस चीक है दोनों positive है मतब first coordinate की बात ओड़ी दोनों point देखना first coordinate में आएंगे देखते है आपन मैंने यहापर 0 बनाया 1 2 यहाँ पर भी यहाँ 1 बनाया और यहाँ भी मैंने 2 बनाया अब मुझे किते हैं 2 और 4 3 और यह 4 चीक है तो यहाँ मैंने 2 और 4 स्टैप से प्लोट करते हैं point चीक है आप दिख्खा है होगे आपको चीक है कभी-कभी हम इनको नाम भी देते थे ते ए तो इसको हम बोलेंगे इसको हम बोल सकते हैं इतना ही चप्टर के एक्स्प्रिविशन था इस चप्टर के अंदर यही सब चीजे हैं प्लस प्लस क्या होता है किस ट्रैप से होता है ठीक है और होरिजन्टल क्या होता है क्वाडरेंट्स क्या होते हैं प्लस प्लस क्या होता है माइनस प्लस का हम पॉइंट प्लोट होता है इस ट्रैप के हम यही चीज हम इसके अंदर पढ़ेंगे और यही पूरा चैप्टर इसी के पर बेस्ट है 3.2 जो भी बेस्ट रहे सी पूरे चेप्टर पर यहीं बेस्ट है अगर कोई पूछता है कि what is value of abiska in point in dash dash जैसे 4 और 8 में अगर कोई abiska की value पूछता है तो 8 मैंने क्या बला तो 8 में अगर abiska की value पूछता है तो 2 जो है abiska हो जाएगा और अगर ordinate की बूछता है तो 8 जो है abiska हो जाएगा जैसे मेरे से किसी ने पूछा suppose 5 और 6 6 जो है which value तो 6 is a ordinate 6 के है हमारा 6 के हमारा ordinate ठीक है यहीं मेरी last है यहीं points थे ठीक है यहीं थोड़ी से मेरी basic आपको बताने के लिए था जैसे short pricks से बहु सकते हैं बच्चों को easily तरीके से समझ आज़ेगा थोड़ा आप लोग अगर वीडियो अच्छी लगे तो like और share भी करें चीक है I hope so कि आप लोग अच्छे से समझ जाएंगे short pricks है ना मस मेरा काम आपको थोड़ा सा help करना था 3.2 कल में आपको बताओं में 3.1 नहीं बताती में किसी वही ठोकि वह basic बदा वही है कि आपको ऐसा chapter class में नहीं आता मैं केवल वही चीज़े बताती हूँ जो class के regarding आप यह ऐए का तो मैं एक्स वीडियो में आपको जरूर संगे आपको knowledge जरूर अभी है कर आउड रेगार्डिंग तीक है hope so आपको समझ आया होगा ओकी bye bye have a good day